हलो दोस्तों नमस्कार शमस्त EPS 95 पेंसनर्स भाई बंदू आप सबका हमारे नए वीडियो में स्वागत है दोस्तों खबर बहुत महत पूर्ण है इसलिए ज़्यादा बात नहीं करते हैं सिधा खबर और टॉपिक प्याते हैं सबसे पने यहाँ पे लिखा हुआ है रगुनांदन सिंग 97931-03255 EPS 95 राष्टे संगर समती मंडल प्रयागराज उतर प्रदेश की अवश्यक बैठक दिरांक 10-2 2022 समय 11 बजे सिवेल लाइन बसर डे गेट नम्मर दो टीन सेट में संपन हुई बैठक के मुखे आते थी कारेकारी प्रदेश सद्धक्ष स्रीमान सीवी सिंग जी समस्त पेंसरर्स को 2021 और आठ दो 2022 को राष्टी नेत्यूत एवं केंदरी EP4 कमिशनर मुखे बित्य सची वेवं सलाकार एवं मतुरा के सांसद स्रीमती हैमावाली जी की नेत्यूत्र में येने सी के राष्टी अध्यक्ष प्रतिनिधी के साथ पेंसर्ण ब्रिधी के संबंध में जो वारता संपन हुई उस पर विशेश प्रकाश डालते हुए उपस्तिती पेंसरर्स सद्धस्यों को संबूधित किया वक्ता के रूप में प्रदेश उपाद्यक्ष आनंद प्रकाश्ति पाठी जी पन्ना स्री श्रिवास्तो समन्वे मंडल को आर्डिनेटर सिव संकर पांडे जी मंडल सचिव मुहम्मद अली जिला द्यक्ष रसीद अहमाद जी मंडल संगठन मंत्री रगुनंदन सिंग लल राम प्रजापती रमनलाल गुपता जी भरत जी सरोज अध्यक्ष गुलाब चंद मिश्रा उपाद्यक्ष मिरजापूर येसके बाउल जी राम बाबु कोशा अध्यक्ष अन्य सेक्डो सद्शों का मंडल अध्यक्ष स्रीमान टीयार सिंग जी ने अध्यक्ष भासन में उ प्रियाग राज उत्तर प्रदेश दोस्तों इन तस्वीरों में आप देख सकते हैं इन तस्वीरों में साफ और इस्परस्ट रूप से दिखाया जा रहा है जो मैंने आपको बताया है भासर तो और काफी ज़्यादा लंबा चला है लेकिन जो महत्वपूर बाते थी उस बातों को मैंने अपने इस नए वीडियो में रखा है ताकि जो EPS 95 पेंसनर्स हैं यहाँ पर नहीं पहुंच सके हैं इस सभाव में नहीं पहुंच सके हैं तो वो हमारे वीडियो के माद्धिम से जान करें लें कि EPS 95 पेंसनर्स को प्हानने के लिए किया जा रहा है इटना सब सुनने और जानने के बाद यह बहुत सारे पेंसनर्स हैं वह हमारे चैनल को लाइक और सबस्क्राइब नहीं करते हैं उनको पता नहीं क्या है कि वो चेनल को सब्सक्राइब भी नहीं करते हैं, सोचते हैं क्यों सब्सक्राइब करें लेकिन àp ko ये नısı संबधित कोई भी हाती है, तो सबसे पहले हमारे यूटूब चेनल के मादबं से आप लोगों तक पहुंचती है खबर तो अगर आप भी हमारे यूटूब चैनल को देखते हैं EPS 95 पेंसनर्स हैं तो आप हमारे यूटूब चैनल को सस्क्राइब कर लें यह हमरा आपसे रिक्वेस्ट है तो दोस्तो आज के लिए यही था महत्वपूर खबर चले दोस्तों मिलते हैं किसी नए खबर में और नए अपड़िट में तब तक लिए नमस्कार जै हिंद जै भारत